हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सेट के लेवल टू और लेवल थ्री के कुछ अच्छे क्वेश्चंस। जो कंसेप्ट बचे हुए थे सेट के, वो मैंने जो लास्ट वीडियो आपको प्रोवाइड कराया है उसके लास्ट में कंसेप्ट कराए थे मैंने। अगर आपने वो वीडियो, वीडियो पूरा नहीं देखा है तो पूरा देखिए। लास्ट में मैंने उसके बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कराए थे। स्टार्टिंग में क्वेश्चन थे एंड लास्ट में मैंने कंसेप्ट कराए थे। अगर किसी ने वो वीडियो पूरा देखा है तो उसे पता होगा कि इसमें मैंने लास्ट में क्या बताया था और उससे से रिलेटेड ही क्वेश्चन लेकर आए हुए हैं, ठीक है। तो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको, इफ ए यूनियन बी बराबर ए, ए यूनियन बी का मतलब है कि ए और बी को मिला दो, तो ए और बी मिलाकर हमें ए मिला, इसका मतलब क्या है कि बी का कोई अस्तित्व ही नहीं है। जब ए और बी मिलाया उसके बाद बी का कोई अस्तित्व तो नहीं निकला ना, जब ए लौट के आया तो, तो इसका मतलब है कि आपका ए बड़ा है और बी छोटा है। भाई तभी तो छोटे का ही तो अस्तित्व नहीं होता है, क्योंकि हमने जब दोनों को मिलाया फिर भी ए ही बना, तो इसका मतलब है आपका ए बड़ा है और बी कैसा है, छोटा है। तो आपको पता है जो छोटा होता है वो क्या होता है, सब सेट होता है, और जो बड़ा होता है वो क्या होता है, वो आपका सेट होता है। तो देखो क्या बड़ा है हमारा, ए बड़ा है ना, तो बी सबसेट ए, यानी कि B subset A, option number B आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, देखो मैंने आपके अंदर एक भी डाउट नहीं रहने देना चाहता, इसीलिए मैंने इसी तरह क्वेश्चन लिए जो आपको डाउट रखते हैं, डाउट में रखते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है अगला, सेम क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा अंतर है। यहाँ यूनियन, यूनियन दिया था, यहाँ दिया है आपको इंटरसेक्शन, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी बराबर आपको ए दिया हुआ है। अब देखो ए इंटरसेक्शन बी बराबर ए, इंटरसेक्शन का मतलब क्या है, यानी कि कॉमन पार्ट। अब हम दोनों को जब ए और बी को जब कॉमन लेते हैं ए और बी में से, तब आपको हमें क्या मिलता है, ए मिलता है। यानी कि हमें पता चला कि इसका मतलब है कि बी बड़ा हो सकता है लेकिन ए बड़ा नहीं है, तभी तो हमें कॉमन पार्ट ए मिल रहा है। समझ आ रहा है, क्योंकि हमने सोचा ए और बी को जब हम कॉमन पार्ट लेंगे तो हमें ए ही मिल गया। कॉमन पार्ट क्या मिलेगा हमें, ए द्वारा लौट कर ए ही मिल गया। इसका मतलब है कि ए हमें छोटा है और बी कैसा है, बड़ा है, क्योंकि तभी तो हमें बी नहीं मिला कॉमन पार्ट में। तो देखो इसका क्या हो जाएगा आपका ए सबसेट होगा, तो ए यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा। I hope को आपको क्लियर हुए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये देखो ये आपके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन आपको, if A subset B then A dash union B dash. देखो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया है क्या होता है ए डैश बी डैश, यानी कि डिमाइवर की प्रमेय, डिमॉर्गन्स लॉ, ठीक है, डिमाइवर की डिमॉर्गन। तो देखो क्या हो जाएगा ये ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश लिख सकता हूँ क्या मैं इसे, तभी तो पलट के ये हुआ है इसमें। अब देखो ये क्या अंदर क्या आया, ए इंटरसेक्शन बी, यानी कि ए और बी का कॉमन पार्ट आया है। अब यहाँ देखो क्वेश्चन ने क्या बोला है कि ए सबसेट बी है, यानी कि ए जो है वो बी के अंदर मिल रहा है, ए जो है वो बी के अंदर मिल रहा है। इसका मतलब है क्या पता चल रहा है कि ए में और बी में क्या कॉमन है, ए कॉमन है ना। जब ए बी के अंदर मिल जाएगा तो क्या ए कॉमन नहीं आएगा बी में से, आ जाएगा ना। तो यही तो पूछ रहा है ए और बी में कॉमन क्या था, ए। तो अंदर ए रख दो और जब डैश निकालोगे तो ए डैश, यानी कि option number A will be right answer, ठीक है। अच्छे तरीके से आपको क्लियर हुआ होगा, दिल से समझना, दिल से, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन क्या है आपका, if A subset B, डाउट रहने नहीं दूंगा। क्वेश्चन देखो सेम ही है, बस इंटरसेक्शन और यूनियन का अंतर है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, A subset B then A dash intersection B dash, A dash intersection B dash. इसका मतलब क्या होता है राजा, देखो ए यूनियन बी का, ए यूनियन बी का डैश, यानी कि ए यूनियन बी का डैश, यही इसका मतलब होता है ना। देखो ए यूनियन बी का मतलब क्या है कि ए और बी के अवयव मिला दो। अब यहाँ देखो, यहाँ क्या कह रहा है कि ए बी का सबसेट है। अब जब आप ए बी के हमें अंदर ही मिल जाएगा तो हमें बी मिला, ए को मिलाने में बी से कोई अंतर पड़ेगा? जब हमारा जो ए का पार्ट है वो बी के अंदर पहले से ही है, अब जब मिला दोगे तो क्या कुछ पे इफेक्ट पड़ेगा? क्योंकि यहाँ रिपीटेशन तो होता नहीं है, ठीक है। तो हमें क्या पता चला कि फिर भी वहाँ लौट कर कितना आने वाला है, बी ही आने वाला है, क्योंकि बी तो बी के अंदर तो ए मिल ही जाएगा आपको, यानी कि बी डैश। यहाँ पे इसकी जगह पे क्या लिख सकते हो, बी और डैश लग रहा है तो बी डैश, यानी कि option number B will be right answer, ठीक है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? समझ आ गया तो वीडियो लाइक कर दो जल्दी से और एक कमेंट कर दो। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो तो देखो ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर आपको वेन डायग्राम से क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत आती है, ठीक है, ये एक क्वेश्चन है, इसके बाद एक और क्वेश्चन कराऊंगा, सॉल्व कर लो। इनके आज के बाद वेन डायग्राम की जो प्रॉब्लम है आपको नहीं आने वाली है, ठीक है। ध्यान से समझना, प्यार से समझना, दिल से समझना, समझो। देखो क्या कह रहा है आपको, द फॉलोइंग डाटा। देखो इंग्लिश से डर, डरा मत करो कभी भी, ठीक है। जो समझा हुआ है भाई, मैथ्स में क्या करेगी इंग्लिश हमारा, कुछ नहीं कर सकती है, तो बस सोचो ध्यान से। Data shows the number of players, यानी कि खिलाड़ियों की संख्या, इन देयर एथलेटिक टीम्स, यानी कि जो टीम है उनमें, इन ए स्कूल। बास्केटबॉल, यानी कि देखो बास्केटबॉल में कितने हैं, इक्कीस हैं, हॉकी में छब्बीस हैं, फुटबॉल में ट्वेंटी नाइन है। अब देखो ये हॉकी एंड बास्केटबॉल है, ये स्लो शॉर्ट शॉर्ट लिख दिया है। हॉकी एंड बास्केटबॉल में चौदह है, फुटबॉल और बास्केटबॉल में बारह, हॉकी एंड फुटबॉल में पंद्रह, और हॉकी बास्केटबॉल और फुटबॉल तीनों कितने मिलाकर आठ हैं। तब पूछ रहा है how many players are there और, यानी कि थ्री और, यानी कि जो तीनों के कुल प्लेयर हैं वो कितने हैं। तो सबसे पहले ऐसा क्वेश्चन आपको दिख जाए तो सबसे पहले ये ऑब्जर्व किया करो कि डाटा कितने का दिया हुआ है। तो यहाँ दिख रहा है आपको क्या, क्रिकेट, क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, तीन हो गए ना। तो तीन डायग्राम बना लो पहले तो। देखो एक दो तीन। अब भाई बोलोगे आप कि सर हमें दिक्कत आती है कि हम ये ऐसे कैसे बनाएं कि हम ये काटे आपस में। भाई यहाँ देख लिया करो कि ये कॉमन पार्ट बोल रहा है ना, यहाँ तो तीनों का कॉमन दिया है, ठीक है। तो देखो समझो इसने क्या क्या कहा था कि हॉकी, बास्केटबॉल, फुटबॉल। मैं मान लेता हूँ इसे हॉकी, इसे मान लेता हूँ बास्केटबॉल और इसे मान लेता हूँ आपका फुटबॉल, ठीक है। क्रिकेट की बात नहीं चल रही यहाँ पर। अब देखो आपको दिख रहा है, देखो ये वाला पार्ट जो है वो ए का भी है, एच का भी है, बी का भी है और एफ का भी है, ये वाला पार्ट। तो ये कौन सा वाला पार्ट है, तीनों में कॉमन है, वही तो है। तो देखो तीनों में क्या कॉमन क्या आ रहा है, आठ। तीनों में कॉमन कितना आ गया, आठ। ध्यान से समझते चलना, वेन डायग्राम की प्रॉब्लम आज के बाद नहीं आएगी, ध्यान से समझ लेना बस एक एक स्टेप को, ठीक है। डायग्राम बन जाए उसके बाद कोई सा भी क्वेश्चन पूछ ले, इसमें तो ये पूछा है या कुछ भी पूछ ले, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है।
ठीक है। तो देखो आगे, देखो आगे हमें क्या करना है, इतना हो गया हमारा। अब देखो क्वेश्चन इस तरीके दिखे जाए, पीछे से करके चलना है आपको। मैंने सबसे पहले कौन सा पॉइंट उठाया है, लास्ट वाला, तो पीछे से करके चला करो। देखो ये हो गया हमारा। अब चलेंगे यहाँ पर, यानी कि हॉकी और फुटबॉल। तो देखो हॉकी और फुटबॉल कहाँ है, ये हॉकी वाला पार्ट है और ये कौन सा वाला है, फुटबॉल, यानी कि ये, ये आपका आ रहा है हॉकी और फुटबॉल। कितने, पंद्रह। अब पंद्रह में से हमारे पास कितने आ गए हैं, आठ आ गए हैं ना। कितने चाहिए, सात चाहिए, तो सात लगा दो भाई यहाँ पर, क्या दिक्कत आ रही है। यानी कि हॉकी और फुटबॉल वाला ही पार्ट तो था, जो ये वाला पार्ट है वही तो था, इसमें से आठ हमारे आ गए। अब कितने चाहिए हमें, सात, तो आठ सात पंद्रह हो गए, पंद्रह दिए थे उन्हें। अब और पीछे आओ, यानी कि फुटबॉल और बास्केटबॉल। तो देखो फुटबॉल, फुटबॉल का पार्ट कहाँ तक है, यहाँ तक, और बास्केटबॉल यानी कि यहाँ तक, यानी कि ये वाला पार्ट यहाँ से यहाँ तक वाला, इसमें कितने चाहिए हमें, बारह चाहिए, आठ आ गए भाई, चार और लगा दो यहाँ पर, काम चल जाएगा, चल गया ना। ठीक है भाई, और पीछे आओ, फुट, अ, क्या बोल रहा है, हॉकी और बास्केटबॉल। हॉकी और बास्केटबॉल, देखो हॉकी का पार्ट यहाँ तक है, बास्केटबॉल का पार्ट यहाँ तक है, यानी कि ये वाला पार्ट, ये जो कौन पार्ट है यहाँ से यहाँ तक, ये किसका है, हॉकी का है और बास्केटबॉल का। आठ आ गए हमारे पास, टोटल कितने दे थे, देने थे हमें, फोर्टीन देने थे, आठ आ गए हमें, छः और देने हैं यहाँ पर। बताओ ये कौन कौन वाले समझ में आए कि नहीं आए, दोबारा बैक कर लेना वीडियो, टू एक्स स्पीड में देख लिया करो, कोई दिक्कत आती है तो, ठीक है। तो देखो आगे देखते हैं अब, ठीक है साहब, ये तो हमारा डबल डाटा क्लियर हो गया। अब बोल रहा है फुटबॉल के कितने हमारे पास, ट्वेंटी नाइन। तो फुटबॉल के देखो कितने, ट्वेंटी नाइन है, और ट्वेंटी नाइन में से हमारे पास कितने आ चुके हैं, देखो आठ और चार बारह और सात कितने हो गए, उन्नीस हो गए, उन्नीस यानी कि उनतीस में थे हमारे पास उन्नीस आ चुके हैं। अब कितने बजे, दस बचे ना, तो दस भर दो यहाँ पर, क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है। अब और पीछे लौट के चलो, देखो ये क्या हो रहा है, ट्वेंटी सिक्स किसमें आपके हॉकी में। अब देखो हॉकी में आपके पास कितने आ गए, आठ और छः चौदह और सात कितने हो गए, इक्कीस। इक्कीस में थे आपके पास कितने आ गए हैं, छब्बीस में से आपके पास इक्कीस आ गए, कितने चाहिए, पाँच चाहिए ना, तो ये पार्ट हो गया पाँच का। क्लियर साहब। देखो अब और पीछे लौटो, बास्केटबॉल, बास्केटबॉल में कितने दे रहा है आपको, बास्केटबॉल की बोल रहा है आपका ट्वेंटी वन। अब देखो ट्वेंटी बास्केटबॉल में कितने आ गए, देखो छः और आठ, छः और चार दस और आठ अठारह, अठारह आ चुके हमारे कितने में से, इक्कीस में से, कितने रह गए हमारे, तीन। अब भाई साहब हमारा डायग्राम बनकर तैयार हो चुका है। अब उसकी दम हो कुछ भी पूछ ले इसमें, वो मैं वो हमें कुछ भी पूछ ले, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन इसने तो बच्चा सा क्वेश्चन पूछा है, क्या पूछा है देख लेते हैं। How many players are three all, यानी कि ये टोटल कुल कितने प्लेयर है, तो जोड़ लो भाई। देखो पाँच और छः कितने हो गए, ग्यारह और तीन कितने हो गए आपके, चौदह, चौदह और आठ कितने हो गए आपके, बाईस, बाईस और चार कितने हो गए आपके, छब्बीस, छब्बीस और सात कितने हो गए, तैंतीस, तैंतीस और दस तैंतालीस, यानी कि option number C will be right answer. अगर समझ में आ गया हो ना भाई तो वीडियो लाइक कर दे, देख रहे हो कितना पसीना आ रहा है, देख रहे हो, तो वीडियो लाइक कर देना और अच्छा सा कमेंट कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन और लेकर आने आने वाला हूँ, अगर कोई डाउट रह गया होगा उसमें क्लियर हो जाएगा। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, वेन डायग्राम से क्वेश्चन रहने नहीं दूंगा, ये क्वेश्चन मैं आपका वेन डायग्राम बना दूंगा, अच्छे समझा दूंगा, आंसर आप कमेंट कर देना कमेंट बॉक्स में, ठीक है, अभी बताता हूँ मैं। उसके बाद भी अगर वेन डायग्राम के किसी सवाल में दिक्कत आ रही है, कमेंट करके कमेंट करके कमेंट करके बता दो, दोबारा करा दूंगा एक बार फिर से, लेकिन वेन डायग्राम बचना नहीं चाहिए। एनडीए के पेपर में लास्ट बार भी दो क्वेश्चन आए थे वेन डायग्राम से, नहीं यकीन है तो एनडीए का पेपर उठा लो और देख लो। मैंने अपनी जो एनडीए के प्रीवियस सॉल्व करा रहा हूँ उसमें भी करा दिया है मैंने, बच्चा सा क्वेश्चन पूछा गया है ढाई नंबर में, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो कि वेन डायग्राम का क्वेश्चन आपसे बचना नहीं चाहिए, ठीक है। दोबारा समझ लो, एक बार और समझा रहा हूँ, वेन डायग्राम बन जाए बस, वेन डायग्राम बनाने के बाद वो कुछ भी पूछ ले कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। चलो देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। एक क्लास है जो 175 स्टूडेंट, यानी कि एक कक्षा में 175 विद्यार्थी हैं। द फॉलोइंग डाटा शोज, यानी कि जो खजूर डाटा दोगे हमें, number of students opting one or more subject, यानी कि नंबर ऑफ जो स्टूडेंट यानी छात्रों की संख्या है वो एक से ज़्यादा विषय लेने की। देखो क्या कह रहा है, मैथ, मैथ में कितने हैं 100 और फिजिक्स में 70, केमिस्ट्री में 40। ये तो आपका इनमें अलग अलग डाटा दिया हुआ है। फिर दे रहा है मैथ एंड फिजिक्स, देखो एमपी लिख दिया है, समझ जाना है, अब बच्चे नहीं रहे हो आप, बड़े हो गए हो, ठीक है। तो एमपी का मतलब यानी कि मैथ और फिजिक्स 30, math and chemistry 28, physics and chemistry 23 और मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री तीनों का दिया हुआ है आपको एट, एटीन। मैंने अभी आपको क्या बताया था, सबसे पहले ये देखो डाटा कितने का दिया हुआ है, 3 का दिया हुआ है, तो इससे क्या पता चला कि डायग्राम कितने बनेंगे, 3 बनेंगे ना। चलो बनाते हैं। देखो भाई मैं कहाँ बनाऊँ, देखो यहाँ दिख रहा है ना, चलो यहाँ दिख जाएगा आपको, देख समझ ना ध्यान से, डायग्राम छोटा ही बनाता हूँ। अब मैं इसे मान लूँ मैथ, इसे मान लूँ मैं फिजिक्स और इसे मान लूँ मैं केमिस्ट्री। ध्यान से समझना भाई। देखो मैंने क्या बताया था, क्वेश्चन के पीछे से चला करो। सबसे लास्ट में हमें क्या दिया हुआ है, मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री। अब देखो इसमें मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री वाला पार्ट कौन सा है भाई, यही तो है, यही तो है साली जड़। तो ये क्या हुआ हमारा, कितना हुआ है 18, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ, देख से चलना आराम से। अच्छा उसके बाद कह रहा है हमारा पीछे चलने को फिजिक्स केमिस्ट्री। देखो फिजिक्स केमिस्ट्री वाला पार्ट कौन सा है, ये है आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये क्या, क्या आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री वाला पार्ट है। देखो ये तो हमारे कितने आ गए फिजिक्स केमिस्ट्री वाले पार्ट, केमिस्ट्री वाले पार्ट कितने ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री में से जब हम अट्ठारह ले चुके हैं, कितने चाहिए हमें, पाँच और चाहिए ना, तो ये वाला पार्ट कितना हो गया हमारा पाँच। ध्यान से समझते चलना। देखो अगले पी और पीछे लौटो, मैथ एंड केमिस्ट्री, मैथ और केमिस्ट्री यानी कि ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक का पार्ट आपका कितना है, ट्वेंटी एट है। अब ट्वेंटी एट में से आप अठारह ले चुके हो, अब आपको कितना चाहिए, दस और चाहिए ना, यानी कि हमें पता चला कि ये वाला जो हमारा पार्ट है वो हमारा दस और है। ठीक है भाई साहब, अब क्लियर हुआ इतना। चलो साहब आगे चलते हैं और पीछे लौटो। कह रहा है मैथ फिजिक्स का तीस है, यानी कि मैथ का और फिजिक्स का, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है, तीस है। तीस में से आपका ये अट्ठारह आ चुका है, कितना चाहिए अब बारह और चाहिए, यानी कि हमें पता चला कि ये वाला पार्ट आपका बारह हो गया। ठीक है साहब, और पीछे लौटो। इसके बाद कह रहा है केमिस्ट्री का चालीस, देखो केमिस्ट्री का चालीस है, लेकिन केमिस्ट्री के चालीस में आ कितना गया, पाँच और दस पंद्रह, पंद्रह और अठारह, पंद्रह पंद्रह तीस में तैंतीस आ गया। तैंतीस में हमें लेना कितना चालीस, यानी कि ये वाला पार्ट हमारा बचा कितना सात।
I hope clear होगा होगा। चलो और पीछे लौटो। केमिस्ट्री के बाद कह रहा है फिजिक्स में सत्तर है, फिजिक्स में कितना है सत्तर है। अब देखो फिजिक्स में आ कितना गया, यानी कि देखो आपका अट्ठारह तो ये आ गया और बारह ये आ गया, यानी कि तीस आ गया। तीस के बाद पाँच ये आ गया, यानी कि पच-, पैंतीस आ गया। अब पैंतीस में कितना लेना था आपको सत्तर, तो सत्तर में से पैंतीस चला गया, यानी कि पैंतीस और बचेगा आपका। ठीक है साहब, वेन डायग्राम ये यहाँ तक क्लियर होगा। अब पार्ट बचा और पीछे लौटो, यानी कि कह रहा है मैथमेटिक्स का हंड्रेड है। अब देखो मैथ में सौ में से हमारे पास तीस तो ये चले गए, अट्ठारह ये वाले, बारह ये वाले, तीस ये चले गए, ठीक है। और इसके बाद ये वाला कितना पार्ट है दस, यानी कि चालीस चले, कितने बचे हमारे पास साठ, साठ। और इसमें देखो वेन डायग्राम हमारा बन गया। अब देखो बच्चा का क्वेश्चन पूछा इसने, how many students have offered math alone, यानी कि केवल गणित वाले बताने हैं हमें भाई साहब। अब तो बता दो यार, पूरा तो कर दिया यार, साठ आ गया ना, मैथ में दिख रहा है ना केवल मैथ वाले। ये तो साले जुड़ रहे थे दो, ये तो दोनों हाथों में लड्डू लेके घूम रहे थे, लेकिन वो पूछ रहा है केवल एक हाथ, एक हाथ वाला लड्डू चाहिए, तो किसमें आ गया मैथ में, यानी कि option number C will be right answer. Video को एक बार जहाँ से मैंने ये आपका वेन डायग्राम समझाया है टू एक्स स्पीड में देख लेना दोबारा से, वेन डायग्राम आज के बाद गलत नहीं होगा। फिर भी रह जाए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दे देना, ठीक है। तो मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।